तो नमस्कार स्वागत है आपका आप हैं करेंटिव दियूम्क के साथ तो आज आप लोग को बताएंगे इंवार्मेंट साइंस का जो पॉइंट आप व्यू से है दियेच्चों के उसके बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं ज्यादा ना कुछ कहते हुए सबसे पहले बा पारिस्थितिक तंत्र में या बायों में मिलने वाले जीव जन्तों के प्रजात की विवित्ता को जैव विवित्ता कहते हैं क्या कहते हैं जैव विवित्ता बायों क्या होता है मलब जीवों समान जैविक तथा जैविक दसाओं वाले प्राकृतिक पारित अंत्र को जीवो एक ही प्रजात में पाई जाने वेले जीन संबंदी विवित्ता अगला है प्रजात जैव विवित्ता बिभिन जातियों के मध्ध पाई जाने वेले विवित्ता होती है पास है इधर जो है और दोनों तरफ जो है तो क्जिविशु का सर्वाथिक जव विद्था वाला पारिक्षितिक तंद्र होता है तो विशुवत रेखा जो है उसके आस्पा जितने छेत्र है तो वहां पर जविटा भोज़ादा पाए जाती है इसका आप जो है सबसे अच्छा एक्जाम पर ले सकते हैं जो जंगल है उनसे ठीक है जो की ब्राजील में है सबसे अधिक वहां पर इसकी आप डाइवर्सिटी यह क्या होती है यह एक छेत की विविता या पारितंत्र के आधार पर पाई जाने वाली विविता है अगला पॉइंट सामुदाई ज्यादा उत्पादक एवं इस्थिर पारितंत का निर्मार करती है जो प्राकृतिक पर्यावरण को स्वस्थ एवं संतुलित बनाए रखने म मत्ड्म पूर्वी नेपाल में हम भूटारं के प्य फ्याला हुआ जी फिह माली है पस्चिम कमारीत भारत या का उल्क करता स्थित इससे जो है विस्यावां कि स Congress should दो मनें बताया है आगे पस्चिमी घाट के सदावहार वन जो है सोला जिनको कहते हैं इनको सामिल क्या गया है इंडो बर्मा हाट इसपार्ट तो इसमें क्या है भारत के उत्तर पूर्वी छेत्र असम अंडमान दीव समूह इसके अंतरगत आते हैं सुटा लेंड हाट इसमें इंडो मलाया दी पाते हैं भारत का सबसे बड़ा हाट इसपार्ट कौन है यह इंडो बर्मा सीमा है और सबसे छोटा हाट पस्चिमी भाग है जो पस्चिमी घाट जो है न यह आपका ऐसे पड़ता है ऐसे गोवा से लेके और महाराष्ट्रा और केला तक यह पूरब आता नीचे सरवाधिक मानों जा संख्या घंद तो पस्चिमिग घाट में हैं जो कि हड़ सपार्ट में है सव्मुद्री समयदन सील छेतर हड़ सपार्ट वरतमान में कुल पचास हैं भारत में दो लच्छदीप अंडमान निकोबार दीप समूं निम्न छांसों में उच्छ छांसों से ज़्यादा जैवविता पाई जाती हैं अगला है तशिन अमेरिका के za प्रवाल भितियां जीवों के लिए आदर्स जो है पारितन्त प्रदान करती है इन्हें समुद्री वर्षावन कहा जाता है जो प्रवाल भितियां होती है विस्ट में सबसे बड़ी जो प्रवाल भित्ति ओ आस्ट्रेलया की ग्रेट बैरियर रीफ है भारत में खाल जाती हैं तो भारत में बहुता वेंसे त्वेंसफ़्ण समट्धन करते हैं जार्वारत जयों बता चुके हैं भूमत रेकी प्रदेशों पाई जाती नियुनतम द्रूओं के निकट पाई जाती यानि कि जो सौथ पोल नार्थ पोल है ओके सरवाधिक जैव विविता वाला महादीब कौन सा है अफ्रीका महादीब यहां पर सरवाधिक क्योंकि तीनों जो रेखाएं हैं वह अफ्रीका महादीब से तो जलवयों परिवर्तन वैसे मानो छेपित भी होता है दोनों तरीके से होता है सूखायों मकाल प्रत्वी उलका पिंड की टककर तो मानो जनित में होता है प्राकृतिक आवासों का विनास आवासों का विखंडन वन जीवों का अवयद सिकार जूम करसी और द्योगी करन निर्वनी करने यह हो गय कारण इसके ठीक है छे कारण है इसमें टोटल आवास विनास जयो्यवितक के ह 챈व का मोक्त k tạiक्षर होता है जैसा कि आपका लेंटाना कैमरा है तो यह आपका क्या कहते हैं कि खरपतवार है तो यह विदेश से आ गया था भारत में जो कि यहां पर जो है अपना विकास कर रहा है तो यह एक प्रकार का है रास कर रहा है यह अस्थानिक प्रजातियों को नश्ट कर देते हैं फॉर एक यांपल यह देख ग्लोबल वार्मिंग भी जेव विवित्ता नस्ट होने का कारण है जैसे कि नास्टाइग में 25-25 से ग्लोबल वार्मिंग का नतीजा है टाइगावन भारत का सबसे बड़ा वानस्पतिक उद्यान है स्रीविंक टेशर तिरूपूर प्राकृतिक सनचन के लिए अंतराश्टी संग आई यू सीयन और स्थापना 5 एक्टूबर 1948 को हुई थी मुख्यालेस का ग्लांट में हैं ग्लांट बोले तो सुजिजर लेंड में पड़ता है आपका विस्तु का सबसे पुराना हैं सबसे बड़ा वैस्विंग नेटवर्क है सरकारी और गयर सरकारी जो है दोनों सं